Hello my dear students and welcome to Dream Classes. और आज बहुत ही स्पेशल क्लास हम आपके लिए लेकर आए, Indian History, भारत का इतिहास। और आपको पता है कि भारत का इतिहास कितना बड़ा है, कितने बड़े भाग में ये फैला हुआ है और इसको पढ़ते पढ़ते कितना लंबा टाइम हमें लगने वाला है। बहुत ही स्पेशल क्लास। और आज का जो क्लास हो रहा है ये <clears throat> यूट्यूब पे भी बच्चे मुफ्त में देख पा रहे होंगे, साथ ही साथ हमारे एप्लीकेशन पे भी ये क्लास बिल्कुल, यानी ये क्लास जो है एक बार में दोनों जगह चल रहा है। जो बच्चा एप्लीकेशन पे देख रहा है, DREAM CLASSES ऑफिशियल, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो जो बच्चा एप्लीकेशन पे देख रहा है उनका वेलकम है। और जिन बच्चों ने अभी तक एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया वो कर लीजिए और इस बैच को Join कर लीजिए, क्योंकि ये जो आपको Indian History का ये जो बैच दिख रहा है ये संपूर्ण यहाँ पे चलाया जा रहा है, जिसकी फीस अभी ऑफर रहते हुए मात्र 299, वैलिडिटी 12 महीने का ये बैच है और पूरा मिडाइवल, एंशिएंट और मॉडर्न पूरा हिस्ट्री कंप्लीट करवाया जाएगा एज ए लेक्चर। साथ ही साथ आपको नोटबुक इसके इस बैच के अंदर दिया जाएगा। इसकी कुछ कुछ क्लासेस आपको यूट्यूब पे भी मिलेगी, लेकिन संपूर्ण तैयारी के लिए इस बैच को Join करिए जो इस एप्लीकेशन के ऊपर लॉन्च है। किसी भी तरह की जानकारी के लिए यहां पे संपर्क करिए। और चलिए हम लोग शुरू करते हैं <clears throat> Indian History, भारत का इतिहास। आपको पता है कि जैसे ही इतिहास की बात आती है एक व्यक्ति का नाम आता है और उस व्यक्ति का नाम है हेरोडोटस। जी हाँ, हेरोडोटस। जैसे ही इतिहास का जनक इन्हें कहा जाता है, इतिहास के पिता हेरोडोटस का कहा जाता है। और जैसे ही हम Indian History की बात करेंगे एक नाम आएगा, क्योंकि Indian History हम कहां से चलेंगे, आदि मानव काल से लेकर आपको कहां तक ले जाएंगे, एकदम बिल्कुल आधुनिक काल तक, ठीक है, मॉडर्न आधुनिक काल यानी वर्तमान तक लेकर हम आएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले एक चीज आपके माइंड में चला गया कि इतिहास के पिता किन्हें कहा जाता है भाई, हेरोडोटस को क्या कहा जाता है, इतिहास का पिता। अब हेरोडोटस के बाद एक जिक्र हम करेंगे और वो है आदि मानव। जी हाँ, आदि मानव की बात करें तो पहले बहुत सारे लोग ऐसे बहुत कंफ्यूज होते हैं कि हम लोग आ, ये आदि मानव का उदय हुआ कैसे, किस तरह से हुआ, किस तरह से हम लोग मनु, बंदर से मनुष्य के रूप में आ गए। जैसा कि आपको पता है कि हम लोग किसकी प्रजाति हैं, हम लोग बंदर की प्रजाति हैं, ठीक है। तो आदि मानव के बारे में थोड़ा सा पढ़िए, फिर धीरे धीरे आपको सब समझ में आएगा। आज हम किसी भी चैप्टर के अंदर, किसी भी टॉपिक के अंदर डीपली नहीं घुसेंगे, सिर्फ ऊपर ऊपर करेंगे, ठीक है, ताकि आपको, क्योंकि ये ये एक डेमो क्लास है और डेमो क्लास में अगर हम डीपली घुस जाएं तो बच्चा बोर हो जाएगा, कहेगा पता नहीं क्या पढ़ा रहे सर, ठीक है। तो इस बैच में, इस क्लास में, मतलब आज की क्लास में उतना डीपली कॉन्सेप्ट नहीं देंगे, बस ऊपर ऊपर समझेंगे। फिर जब आपकी क्लासेस शुरू होगी तो एकदम बेसिक से संपूर्ण निचोड़। चलिए आदि मानव काल की बात करें तो चालीस हजार चालीस हजार लाख वर्ष पूर्व, देखिए एक डेट हमने आपके स्क्रीन के ऊपर रखा है, चालीस हजार लाख वर्ष पूर्व अफ्रीका के जंगलों में, कहां देखा गया था जी, अफ्रीका के जंगलों में, ठीक है, जंगलों में आदि मानव को पहली बार देखा गया था, ठीक है, आदि मानव को पहली बार देखा गया। और हम जो होमोसेपियंस आदि मानव, हम लोग उसी की प्रजाति है। वो धीरे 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 करोड़ों लाखों वर्षों के बाद हम लोग के अंदर विकास हुआ और विकास करते करते हम लोगों ने इस तरह का, इस तरह की उपाधि धारण कर ली, भाई कपड़े पहनने स्टार्ट कर दिए, जींस शर्ट जो भी है, ठीक है, इस तरह से हम लोग पहले क्या था, बंदर की एक प्रजाति थे। एक कवि का, एक वैज्ञानिक का कहना है कि हर इंसान 24 घंटे के अंदर एक बार बंदर का रूप जरूर धारण करता है, मतलब बंदर वाली हरकतें, उछल कूद करना इस तरह से, चाहे वो अकेले में करे, सबके साथ में करे, या जैसे भी करे, अपने परिवार के साथ करे, 24 घंटे में एक बार हर इंसान जो है वो बंदर का रूप जरूर धारण करता है, चाहे वो 10 सेकंड के लिए ही क्यों ना हो, ठीक है। तो हम लोग किसकी प्रजाति है? बंदर की प्रजाति। और अभी हम लोग कहाँ हो गए? हम लोग मनुष्य के रूप में धारण कर लिया हम लोगों ने। तो आदि मानव के बारे में अगर डिस्कस करें तो चालीस हजार लाख वर्ष पूर्व जो है वो अफ्रीका के जंगलों में, अफ्रीका के जंगलों में आदि मानव को देखा गया। देखा क्या जाएगा, ऐसा थोड़ी ना कि वहां फोटो खींचा गया हो। एक चीज और याद रखिए, जो प्राचीन काल में जो भी चीजें थी उसकी जानकारी या तो हमें अवशेषों से होगा, ठीक है, अवशेषों से ही ना, या जीवाश्मों की आयु की जीवाश्मों की आयु को पता करके, या अवशेषों से प्राचीन काल की जानकारी को हम प्राप्त कर सकते हैं। ये सारी चीजें कॉन्सेप्ट क्लियर है। अब नाउ समझिएगा इस चीज को, आदि मानव काल समझ गए। अभी इसके अंदर हम लोग डीपली नहीं गए, ठीक है। धीरे धीरे पहले ये लोग बिल्कुल पूर्ण रूपेण जानवर के रूप में थे, फिर इन्होंने शिकार करना शुरू कर दिया, फिर फलों को खाना शुरू कर दिया, फिर गुफाओं में रहना शुरू कर दिया, फिर फिर भोजन को पकाकर खाने लगे, फिर खेती धीरे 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 विकास करते करते आज हम लोग यहाँ तक आ चुके हैं, ठीक है। तो इस चीज को आप समझिएगा कि आदि मानव काल का उदय अफ्रीका के जंगलों में सर्वप्रथम चालीस हजार लाख वर्ष पूर्व जो है इनको देखा गया। अब देखिए समझिएगा कि जानकारी के स्रोत से समझिएगा इसे, पूरे इतिहास को तीन भागों में बांटा गया। जानकारी के हिसाब से, ज्ञान के हिसाब से कि भाई चीजों को समझने के लिए पूरे इतिहास को, पूरे इतिहास को तीन भागों में बांटा गया। इतिहास के तीन भाग, देखिए संपूर्ण इतिहास को, पूरे विश्व के इतिहास को, या सीधे सीधे कहिए कि संपूर्ण इतिहास को कितने भागों में बांटा गया है जी? तीन भागों में बांटा गया। अब देखिए ये तीन भाग है क्या। पहले पूरे ऐतिहासिक काल को तीन कालखंडों में विभाजित किया गया, समझिए इस चीज को। आदि मानव काल आया, उसके बाद जब इतिहास को बांटने की बारी आई तो संपूर्ण इतिहास को, संपूर्ण इतिहास के कालखंड को तीन कालखंडों में, तीन ऐतिहासिक कालों में विभाजित किया गया। समझिए इस चीज को, ये तीन है क्या, और तीनों के बारे में पूरे बेहतरीन ढंग से समझिएगा। ये तीनों है क्या। पहला कहा गया है, पहला जो है उसको बोला गया है प्राग ऐतिहासिक, प्राग ऐतिहासिक काल पहला, ठीक है। पूरे इतिहास को कितने भागों में बांटा गया? तीन भागों में। प्रागैतिहासिक काल, दूसरा अर्ध ऐतिहासिक काल। तीनों के बारे में बेहतरीन ढंग से समझाएंगे आप लोगों को। प्रागैतिहासिक काल, अर्ध ऐतिहासिक काल और तीसरा जो था वो ऐतिहासिक काल। ठीक है, पूरे इतिहास को कितने कालखंडों में विभाजित किया? तीन का, कालखंडों में, प्रागैतिहासिक काल, अर्ध ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। प्रागैतिहासिक काल के बारे में थोड़ा सा समझिएगा कि ये तीनों है क्या, समझिए इस चीज को बिल्कुल बिल्कुल बेहतरीन ढंग से समझिएगा। प्रागैतिहासिक काल इतिहास का वह कालखंड, इतिहास का वह पन्ना जिसके बारे में ना तो कोई लिखित जानकारी प्राप्त थी, और सिंपल सी बात है कि जब लिखित जानकारी प्राप्त ही नहीं है, लिखित दस्तावेज है ही नहीं, तो उस दस्तावेजों को हम पढ़ कैसे पाएंगे। तो इतिहास का वह कालखंड, इतिहास का वह पन्ना जिसके बारे में कोई लिखित जानकारी हमें नहीं पता है, सिर्फ अवशेषों के आधार पर और जीवाश्मों की आयु को ज्ञात करके, आपने सुना होगा सी फोर्टीन एक कार्बन डेटिंग प्रक्रिया होता है, ध्यान से सुनिए, फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा, सी फोर्टीन कार्बन डेटिंग प्रक्रिया के द्वारा हम जीवाश्मों की आयु को पता लगा सकते हैं। ठीक है, तो पूरे इतिहास का वह कालखंड जिसके बारे में ना तो कोई लिखित साक्ष्य मौजूद है, साक्ष्य मतलब सबूत, जानकारी, ना तो कोई लिखित साक्ष्य मौजूद है, और सिंपल सी बात है जब लिखित साक्ष्य मौजूद ही नहीं होगा तो उसको हम पढ़ कैसे पाएंगे। इतिहास के उस भाग को, इतिहास के उस कालखंड को प्रागैतिहासिक काल कहते हैं। और ये इतिहास का पहला, ठीक है, इतिहास का प्रथम चरण, इसको ऐसे बोल सकते हैं, प्रथम चरण। आप कहिएगा सर कुछ एग्जाम्पल दे दीजिए, बिल्कुल। इतिहास का वह कालखंड जिसके बारे में ना तो कोई लिखित साक्ष्य मौजूद है और ना ही हम उस साक्ष्य को पढ़ सकते हैं, उसको प्रागैतिहासिक काल कहते हैं। और उसका सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल आप बोल दीजिए आदि मानव काल। ये सिर्फ अवशेषों और जीवाश्मों की आयु के थ्रू हमें पता लगाया गया कि भाई आदि मानव काल जो है अवशेषों के आधार पर कि आदि मानव जो है सर्वप्रथम चालीस लाख, चालीस कितना था जी, चालीस हजार लाख वर्ष पूर्व जो है वो अफ्रीका के जंगलों में देखे गए। ठीक है, प्रागैतिहासिक काल, अर्ध ऐतिहासिक, ये सिंपल एग्जांपल आदि मानव काल, पूरा आदि मानव काल का कोई लिखित साक्ष्य मौजूद है। अर्ध ऐतिहासिक काल इतिहास का वह कालखंड, इतिहास का वह पन्ना जिसके बारे में लिखित साक्ष्य मौजूद तो है, चाहे वो पत्थरों पे लिखा हुआ हो या किताबों में या कल ग्रंथों में। इतिहास का वैसे हमें पता है कि प्राचीन जानकारी हमें वेदों से मिलती है, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद, वेद चार होते हैं, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद, आपने सुना होगा। वेद प्राचीन प्राचीन चीजों की जानकारी हमें वेदों से मिलती है, वेदों वेदों ग्रंथों, यात्रियों, प्राचीन ये विदेशी यात्रियों, या तो फिर लास्ट में फिर तो है ही अवशेषों के आधार पर, और ठीक है जीवाश्मों की आयु को पता करके, ये सब प्राचीन जानकारी के लिए। अर्ध ऐतिहासिक काल इतिहास का वह कालखंड, इतिहास का वह पन्ना, इतिहास का वो टाइम जहां एक लिखित साक्ष्य मौजूद तो है लेकिन हमारे पास इतनी जानकारी नहीं है, हमारे पास इतना ज्ञान नहीं है कि उस साक्ष्य को हम पढ़ पाए। वैसे काल को हम कहते हैं अर्ध ऐतिहासिक काल। ये पूरे इतिहास का बीच वाला चरण हो गया, ठीक है। सिंपल समझिए, अर्ध ऐतिहासिक काल इतिहास का वह कालखंड जिसके बारे में हमें लिखित साक्ष्य मौजूद है लेकिन हम उस साक्ष्य को पढ़ नहीं पाएंगे, वैसे कालखंड को अर्ध ऐतिहासिक काल कहते हैं। जैसे मान लीजिए कि हम लोग हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत पढ़ने वाले लोग हैं, अब आपको मराठी दे दे, गुजराती दे दे, तमिल में कुछ लिख कर दे दे, संस्कृत उर्दू में कुछ लिख कर दे दे, तो कंफ्यूज हो जाइएगा, कहिए सर ये तो हमें आता ही नहीं है। तो वही है कि लिखा हुआ तो है लेकिन हमारे पास जानकारी नहीं है। इसका एक सबसे सिंपल उदाहरण देते हैं, अर्ध ऐतिहासिक काल का एग्जाम्पल होता है, आपने नाम सुना होगा सिंधु घाटी सभ्यता, इसको इंग्लिश में बोलते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन। इसके ऊपर एक मूवी बनी है Mohenjodaro, Indus valley civilisation, Sindhu घाटी सभ्यता और, और भी वैदिक सभ्यता, बहुत सारे ऐसे साक्ष्य हैं जो लिखा हुआ है तो सही से ढंग से पढ़ नहीं सकते, ठीक है। अच्छा, इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में पढ़िएगा तो इसकी खुदाई 1921 ईस्वी में हुई, राय बहादुर दयाराम साहनी के द्वारा। लेकिन अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता, तो याद रखिएगा भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता यही है, सिंधु घाटी सभ्यता। लेकिन इसकी, इसकी जानकारी हमें कब मिली? 1921 में। अगर बोल दे सर 1921 से पहले, तो याद रखिएगा कि 1921 से पहले जब सिंधु घाटी सभ्यता का खोज नहीं हुआ था, ठीक है, तब भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता वैदिक सभ्यता थी, जो 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक थी। सिंधु घाटी सभ्यता 2350 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व। अच्छा, पहले ईसा पूर्व चलता था, ईसा मसीह के जन्म के समय, अब ईसा पूर्व खत्म होकर ईस्वी में हम लोग आ चुके हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। वही ईसा मसीह जिनके आप चर्च में जाते हो, ठीक है, जिनको सूली पर लटकाया गया, ठीक है। तो ऐति-, अर्ध ऐतिहासिक काल, इतिहास का वह कालखंड जिसके बारे में लिखित साक्ष्य मौजूद है, हम पढ़ नहीं पा सकते। अर्ध ऐतिहासिक काल, सिंधु घाटी सभ्यता, सब कुछ लिखा हुआ है, अकल ही नहीं है पढ़ने का, पत्रों पे सब कुछ लिखा हुआ है, ल-, ग्रंथों में सब कुछ लिखा है, अकल ही नहीं है पढ़ने का। तो ऐसी सभ्यता, तो उसका भी जानकारी अवशेषों के आधार पर भी इसकी, इसके बारे में पता लगाया है, इसके, इसके द्वारा यूज किए गए पत्थरों के बारे में को पता लगाया कि भाई कितना, कितनी पुरानी सभ्यता है, तो पता चला कि 2350 ईसा पूर्व लगभग, एग्जैक्ट नहीं, ठीक है। ऐतिहासिक काल, इतिहास का वह कालखंड, इतिहास का वह भाग, इतिहास का वह पन्ना जिसके बारे में लिखित साक्ष्य मौजूद भी है और उस साक्ष्य को हम पढ़ भी सकते हैं। इतिहास का वह कालखंड जिसके बारे में लिखित साक्ष्य मौजूद भी है और उस साक्ष्य को हम पढ़ भी सकते हैं, उस कालखंड को ऐतिहासिक काल कहते हैं। और ये एग्जाम्पल की बात करें तो मुगल साम्राज्य, ब्रिटिश सरकार, दिल्ली सल्तनत, ये सब चीजें लिखी हुई है कहीं ना कहीं, हम उसको पढ़ रहे हैं। कब अकबर आया, कब बाबर गया, कब हुमायूं आया, कब अंग्रेजों ने आक्रमण किया, कब ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई, कब कब औरंगजेब आया, ताजमहल का निर्माण कब हुआ, ठीक है, भारत कब आजाद हुआ, भारत कब गुलाम हुआ, कब गणतंत्र दिवस मनाया जाता है, कब स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। तो ये कौन से कालखंड में आता है? ऐतिहासिक कालखंड, जिसमें लिखित साक्ष्य मौजूद भी है, लिखित साक्ष्य पढ़ भी सकते हैं। इसमें लिखित साक्ष्य ना तो लिखित साक्ष्य मौजूद है ना तो उसको पढ़ सकते हैं। इसमें लिखित साक्ष्य मौजूद है लेकिन हम पढ़ नहीं सकते, ठीक है। तो ये तीन, तीन कालखंड है, ठीक है, पूरे इतिहास को बदल के रख देगा कि भाई तीन कालखंडों के द्वारा, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्लियर है? अब समझिएगा, थोड़े थोड़े बेसिक कॉन्सेप्ट्स को हम प्रोवाइड करते हैं। अब हम आपके सामने अभी बस डेमो चल रहा है ये, जिससे आप मुझे आकलन कर सके कि मैं कितना बेहतरीन फिजिक्स सॉरी कितना बेहतरीन हिस्ट्री पढ़ा सकता हूं। अगर आप किसी भी तरह की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो बीपीएससी का पेपर हो, चाहे वो सीजीएल का पेपर हो, एसएससी का पेपर हो, चाहे वो बच्चा रेलवे की तैयारी कर रहा हो, चाहे वो बच्चा डिफेंस की तैयारी कर रहा हो, कोई भी एग्जाम, पटवारी वगैरह कोई भी एग्जाम हो, और आपको पता है हिस्ट्री की एक बहुत ही वैल्यू, बहुत बड़ी वैल्यू होती है बड़े बड़े एग्जाम में, छोटे में तो होता ही है, बड़े बड़े एग्जाम में इसके काफी सारे प्रश्न पूछे जाते हैं यहाँ से। तो मैं आपको एक बेहतरीन कॉन्सेप्ट, जो बच्चा बेहतरीन ढंग से पढ़ेगा उसको एक बेहतरीन कॉन्सेप्ट हम यहाँ प्रोवाइड करेंगे। आइए हम सभ्यता की बात करें। हम सबसे पहले आ, ये समझ में आ गया प्रागैतिहासिक काल, अर्धैतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल। अब समझिए ये ये जानकारी के आधार पर अब अध्ययन के हिसाब से इतिहास को कितने भागों में बांटा गया वो हम बात करते हैं, ठीक है। अब यहां पर हम रखते हैं कि अध्ययन के अनुसार, अध्ययन के हिसाब से इतिहास का, इतिहास को तीन भाग में बांटा गया। लीजिए, अध्ययन के भी हिसाब से इतिहास को कितने भागों में बांटा गया? तीन भागों में बांटा गया। अगर जानकारी के भी हिसाब से इतिहास को, पूरे इतिहास को तीन भागों में बांटा गया, और अब पढ़ाई की बात करें तब भी संपूर्ण इतिहास को हमने तीन भागों में, इतिहास की बात करें, इतिहास ये कौन सा इतिहास भाई? भारतीय इतिहास को तीन भागों में बांटा गया, ठीक है। अध्ययन के हिसाब से संपूर्ण भारतीय इतिहास को तीन भाग में। अब देखो वो तो जानकारी थी, हमने जाना समझा इतिहास को, अब हमें पढ़ना है, कुछ करना है, जीवन में आगे बढ़ना है, तब उस हिसाब से कहेंगे सर अध्ययन स्रोत के हिसाब से बताओ बच्चा इतिहास को कितने भागों में बांटा गया? कहेंगे सर जी तीन भाग। अब वो तीन भाग कौन कौन सा है? First of all ancient history, ancient history, इसको इंग्लिश में कहेंगे प्राचीन, प्राचीन भारतीय इतिहास। अध्ययन के हिसाब से इतिहास को कितने भागों में बांटा गया? तीन भागों में। एंशिएंट हिस्ट्री, प्राचीन भारतीय इतिहास। दूसरा मिडाइवल हिस्ट्री, सॉरी मिडाइवल हिस्ट्री, इसको हिंदी में कहेंगे मध्यकालीन भारतीय। देखिए भारतीय इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि भारत के इतिहास के बारे में अब हमें जानना है। मध्यकालीन भारतीय इतिहास। मॉडर्न हिस्ट्री तीसरा, मॉडर्न हिस्ट्री, आधुनिक भारतीय इतिहास। ठीक है, समझिए इस चीज को। अध्ययन के हिसाब से संपूर्ण भारतीय इतिहास को तीन भागों में बांटा गया। First of all ancient history, प्राचीन भारतीय इतिहास, ये कब से कब तक चला इसकी जानकारी भी हम जान लेते हैं। ये आदि मानव काल से लेकर आदि मानव काल से लेकर 711 ईस्वी तक चला था। ठीक है, मध्यकालीन भारतीय इतिहास, ये इतिहास का बीच वाला एरिया है। 711 ईस्वी से ऐसे तो देखिए मध्यकालीन और मिडाइवल सॉरी मॉडर्न, ये दोनों एक दूसरे से थोड़ा सा आ, सटा हुआ रहता है, मतलब थोड़ा सा इधर अंदर बाहर होते रहता है। थोड़ा मिडाइवल वाला मॉडर्न में आ जाएगा, मॉडर्न वाला मिडाइवल में आ जाएगा, तो थोड़ा सा दिक्कत होगा, कोई दिक्कत नहीं है। पर मैं ऐसे डायरेक्टली मान लेता हूं कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी तक। ठीक है, ये हालांकि कुछ एरिया जैसे पुर्तगालियों का आगमन वगैरह वो मॉडर्न में चला जाता है, जबकि वो पंद्रह सौ में ही हुआ था, कोई बात नहीं है। मिडाइवल और मॉडर्न दोनों एक दूसरे से कंजस्टेड है, एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, ठीक है, कोई बात नहीं। मॉडर्न हिस्ट्री की बात करें तो अठारह सौ सत्तावन से लेकर आप 1947 आ जाइए, इतिहास तो यहीं तक है, बाकी तो और भी अगर मॉडर्न हिस्ट्री में तो कल वाला बात भी मॉडर्न हिस्ट्री में ही आ जाएगा, जो कल हमने काम किया है, कल हम जो पढ़े खाए हैं वो मॉडर्न हिस्ट्री के अंदर है, आधुनिक भारतीय इतिहास। लेकिन जो जानकारी है 1947 तक हमें पढ़ना है। अब आइए, अब ये तीन है, एंशिएंट, मिडाइवल, मॉडर्न। अगर आप बेहतरीन ढंग से पढ़िए तो 100 लेक्चर यहां, 100 लेक्चर यहां और 100 लेक्चर यहां, 300 लेक्चर। और 300 लेक्चर की फीस कितनी रखी गई है बैच के अंदर? 299 पर लेक्चर वन रुपीज। मेरे हिसाब से हंसी की ही बात है, पर कोई बात नहीं। अगर संतोषम परम सुखम, संतोष ही सबसे बड़ा सुख है, संतोष अगर आपके अंदर है तो कोई दिक्कत नहीं। अगर इस बैच के अंदर हजार बच्चे भी रहते हैं तो अच्छा खासा हमारा चल जाएगा। और बहुत बेहतरीन एक बड़े लेवल बीपीएससी लेवल तक हम आपको सीजीएल, जो बच्चा यूपीएससी की भी तैयारी कर रहा है उसको भी इस बैच में बहुत सारा बेनिफिट होने वाला है, क्योंकि हम उस लेवल तक पढ़ाएंगे, ठीक है, उस लेवल तक हम इस बैच के अंदर कॉन्सेप्ट आपको देंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। अध्ययन के हिसाब से इतिहास को तीन भागों में बांटा गया। थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं पहले एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में, क्योंकि अभी पूरा डीपली जाने रहे, डीपली जाएंगे तो एक साल का बैच है, एक दिन में कैसे खत्म होगा। बात करते हैं एंशिएंट हिस्ट्री की बात।
एंशिएंट हिस्ट्री, ठीक है, प्राचीन भारतीय इतिहास, ठीक है, एंशिएंट हिस्ट्री, ठीक है, प्राचीन भारतीय इतिहास। और देखिए प्राचीन भारतीय इतिहास में हमने कहा कि पूरे इतिहास को तीन भागों में बांटा गया था, जिसमें प्रागैतिहासिक काल, अध्यातिहासिक काल, ऐतिहासिक काल। और उसमें हमने एंशिएंट हिस्ट्री में सबसे पहले हमने डिस्कस किया था आदि मानव का। हालांकि इसके अंदर अभी डिस्कस नहीं करेंगे ज्यादा, ठीक है। आदि मानव का, आदि मानव काल को भी आ, तीन भागों में बांटा गया। अभी इसके अंदर डीपली नहीं जाएंगे, बस ऊपर ऊपर फ्लो कर रहे हैं। आदि मानव काल को भी तीन भागों में बांटा गया था। एक था पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव्य पाषाण काल, ठीक है। आदि मानव काल को, आदि मानव कालखंडों को भी तीन भागों में बांटा गया। एक पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव्य पाषाण काल। ये दोनों में जो आदि मानव था, समझिएगा एक जानवर का ही रूप था, लेकिन नव पाषाण काल में आदि मानव ने काफी विकास किया। गुफ, गुफाओं में रहना, खाना पका के खाना, पहिए का आविष्कार, कृषि करना, एक अस्थाई निवास करना, जंगली जानवरों को पका के खाना, इस तरह का विकास सब कुछ कहाँ हुआ है? आग का, पहिए का, सब कुछ का, ठीक है, पत्थरों के द्वारा औजार बनाने का, सब जो अकल अकल वाले दांत है वो नवपाषाण काल में खुले हैं। ये तो दूध वाले दांत थे आदि मानव के, ठीक है, पूरा पाषाण काल और मध्य पाषाण काल में। तो संपूर्ण ज्ञान, संपूर्ण विकास जो है वो आदि मानव को कहाँ हुआ? तो सर जी आदि मानव को नव्य पाषाण काल में संपूर्ण ज्ञान हुआ, संपूर्ण जानकारी मिली। इसके साथ साथ अभी हम डिस्कस कर रहे थे कि भारत की, अभी इसके अंदर डीपली हम गए नहीं है, जाएंगे तो फिर लंबा क्लास चला जाएगा, ठीक है, तो इसके अंदर जाने की जरूरत नहीं है। अभी हम एक डिस्कस कर रहे थे भारत की, भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता। अब ये सब एंशिएंट हिस्ट्री की बात करें, भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता। अब देखिए सब लोग पहले बोलते थे कि सर जी वैदिक सभ्यता है, ठीक है, अब बोलेंगे कि सर जी सिंधु घाटी सभ्यता है, सिंधु घाटी सभ्यता, इसको इंग्लिश में कहते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन, ठीक है। वैदिक सभ्यता और सिंधु घाटी सभ्यता, इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी हम देख लेते हैं कि क्या कैसे इसके ऊपर काम करता है। भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता वैदिक सभ्यता पहले कहा जाता था, अब इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी सभ्यता। वैदिक सभ्यता 1500 से 600 ईसा पूर्व तक चलेंगे हम लोग। इसमें दो आएगा, एक उत्तर वैदिक काल आएगा, एक ऋग्वैदिक काल आएगा, वो बात की बात है, वो हम लोग देखेंगे। ये आपका 2350 ईसा पूर्व से तेईस सौ पचास ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक। तो आप बताइए कि पंद्रह सौ से बड़ा कौन हुआ? तेईस सौ हुआ। पीछे, क्योंकि आप पहले हम लोग ईसा पूर्व में जाते थे, अब हम लोग ईस्वी में आ चुके हैं। ईसा पूर्व में ऊपर से नीचे, जैसे पंद्रह, तेईस सौ पचास, उसके बाद तेईस सौ उनचास आएगा, उसके बाद तेईस सौ अड़तालीस आएगा। तो सबसे पुरानी तेईस सौ पचास इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी सभ्यता। अच्छा, सिंधु घाटी सभ्यता, इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात करें, ठीक है, अगर हम लोग सिंधु घाटी सभ्यता की बात करते हैं, अभी बस हिस्ट्री को ऊपर ऊपर हम लेकर चल रहे हैं। अगर हम सिंधु घाटी सभ्यता की बात करें, ठीक है, तो इसकी खोज कब की गई? सर जी, इसकी खोज की गई उन्नीस सौ इक्कीस में। यानी उन्नीस सौ इक्कीस से पहले हमें नहीं पता था कि कोई भारत की कोई एक सभ्यता भी है जिसका नाम सिंधु घाटी सभ्यता है। इसकी खोज राय बहादुर दयाराम साहनी जी के द्वारा किया गया था उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। राय बहादुर दयाराम साहनी। तो उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी से जब हमें पता ही नहीं था कि भारत की कोई ऐसी सभ्यता भी है जिसका नाम सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो सिंध नदी के किनारे बड़ा बसा एक बहुत बड़ा नगर था, ठीक है। और अभी सिंध का कुछ एरिया पाकिस्तान में है और बाकी भारत के गुजरात में है। आपको पता है कि ये सभ्यता जो है ये गुजरात में है, ठीक है, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता कहाँ है? गुजरात में, ठीक है। तो ये सिंधु घाटी सभ्यता, इसको इंग्लिश में हम लोग कहेंगे इंडस वैली सिविलाइजेशन, जिसकी खोज उन्नीस सौ इक्कीस में राय बहादुर दयाराम साहनी के द्वारा की गई थी। और ये सभ्यता इतनी पुरानी थी, तेईस सौ पचास ईस्वी से सत्रह सौ पचास ईस्वी तक, और वैदिक सभ्यता पंद्रह सौ से छह सौ ईस्वी तक, ठीक है। अब समझिए इस चीज को कि उन्नीस सौ इक्कीस से पहले अगर आपसे पूछा जाता कि भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता, तो ऑब्वियसली वैदिक सभ्यता पे ही हम बोलेंगे, क्योंकि हमारे पास तो इंडस वैली सिविलाइजेशन था नहीं। अब कौन सी सभ्यता होगी? उन्नीस सौ इक्कीस में खोज हो गया तो लो भाई उससे भी पुराना ये निकला, तो भारत की प्राचीन सभ्यता वैदिक सभ्यता। हो सकता है कोई और सभ्यता हो। अच्छा, इस सभ्यता का अंत जो है, विनाश जो है, वो बाढ़ आ जाने की वजह से था, ठीक है। ये बहुत बड़ा बाढ़ आ गया था, पूरी सभ्यता जो है सभी लोग उसके अंदर, कुछ लोग भागे भागे, बाकी सब उसी के अंदर दबके रह गए, ठीक है। तो सिंधु घाटी सभ्यता के, के विनाश का सबसे प्रमुख कारण बाढ़ है, ठीक है। और एक बात, आ, सिंधु घाटी सभ्यता बहुत ही बेहतरीन सभ्यता थी। सिंधु घाटी सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। आपको लगता होगा कि बहुत पुरानी सभ्यता है तो लोग ग्रामीण जैसे रहते होंगे, नहीं, सिंधु घाटी सभ्यता नगरीय सभ्यता थी। सिंधु घाटी सभ्यता आपको लगता होगा कि पुरानी सभ्यता है तो पक, पक, सड़की जो होगी पक्की होगी ना, सड़कें जो है वो सड़कें जो है वो कच्ची नहीं पक्की थी। आपको लगता होगा कि कच्ची होगी, पक्की थी और चौड़ी थी, ठीक है। आपको लगता होगा कि सिंधु घाटी सभ्यता है, ठीक है, नगरीय सभ्यता। आपको लगता होगा कि यहाँ जो यहाँ जो घर होगा वो घर मिट्टी का होगा, नहीं, यहाँ जो है वो ईंट के घर बनाए जाते थे। मतलब समझिएगा कि बहुत परिपूर्ण सभ्यता थी, बहुत मतलब धनी सभ्यता थी, सीधे सीधे नगरीय सभ्यता थी, ईंटों से बना हुआ घर था। भले ही दरवाजे पीछे की ओर खोले जाते, अभी हम लोग दरवाजा रोड के तरफ खोलते हैं, लेकिन पहले उस सभ्यता में दरवाजा जो है वो पीछे की ओर खोला जाता था। इतना समझ में आ रहा है सबको? तो सिंधु घाटी सभ्यता जो है, इंडस वैली सिविलाइजेशन, बहुत ही बेहतरीन सभ्यता थी, नगरीय सभ्यता थी और काफी काफी धनी और काफी बहुत व्यापार के लिए सबसे बड़ा साधन यही था इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी सभ्यता। अभी थोड़ा सा रुकिएगा, ठीक है। यहाँ का सबसे प्रमुख व्यवसाय कृषि, सबको पता ही है, ठीक है। और बहुत बेहतरीन सभ्यता थी, इसके बारे में हम लोग और भी डीपली धीरे धीरे पढ़ेंगे। लास्ट में अंत में क्या आ गया भाई, इस सभ्यता के अंतर्गत एक बाढ़ आ गया, जिस कारण से इस सभ्यता का, इस पूरे नगर का विनाश हो गया। सिंध नदी के किनारे है और इस सभ्यता का एक और नाम है, सिंधु घाटी सभ्यता का एक और नाम है हड़प्पा सभ्यता। इसलिए हड़प्पा सभ्यता इसको हम कहते हैं क्योंकि इसके, इसका सबसे प्रमुख नगर जो था, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे प्रमुख नगर हड़प्पा था, इसलिए सिंधु घाटी सभ्यता को, हाँ, सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। यहां तक क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल। चलिए, तो अब समझ में आ गया सिंधु घाटी सभ्यता। अब हम लोग वैदिक सभ्यता की बात कर लेते हैं क्योंकि सबसे पुरानी तो सिंधु ही थी। वैदिक सभ्यता, वैदिक सभ्यता, ठीक है। थोड़ा सा रुकिएगा, इस सभ्यता के बारे में हम एक बेहतरीन जानकारी आपको देते हैं। हम्म, माफी चाहेंगे थोड़ा सा। तो वैदिक सभ्यता की बात करें तो इसको दो कालखंडों में विभाजित किया गया था। एक ऋग्वैदिक काल, ठीक है, एक ऋग्वैदिक काल और एक उत्तर वैदिक काल, ठीक है। ऋग्वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व तक था और उत्तर वैदिक काल 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व, ठीक है, ईस्वी नहीं, ईसा पूर्व, और ये 600 ईसा पूर्व। यहीं पर ईसा मसीह का जन्म हुआ था और ये ईसा पूर्व से ईस्वी में कन्वर्ट हो गया था जब ईसा मसीह का जन्म हुआ था। फिलहाल हम सभ्यता की बात कर ले। ऋग्वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल, देखिए कितनी पुरानी सभ्यता है वैदिक सभ्यता। हमारी सबसे प्राचीन सभ्यता थी सिंधु घाटी सभ्यता के उदय होने से पहले, सिंधु घाटी सभ्यता की जानकारी होने से पहले। इस सभ्यता में याद रखिएगा कि ऋग्वैदिक काल पहले आया होगा, उत्तर वैदिक काल बाद में आया होगा, लेकिन याद रखिएगा कि इस सभ्यता में बहुत बेहतरीन सभ्यता थी। मतलब इस वैदिक सभ्यता को दो भागों में बांटा गया, इसमें ऋग वैदिक काल बहुत बढ़िया था। यहाँ पर लोग काफी धनी और सुखी थे, लड़ाई झगड़ा नहीं होता था, आपस में छुआछूत इस तरह का कुछ नहीं था, धर्म और अधर्म नहीं था, ठीक है। जब छुआछूत ही नहीं होता धर्म अधर्म क्या, ठीक है। और इस सभ्यता में महिलाओं को आरक्षण था, महिलाएं बाहर जाती थी, लड़ाई झगड़ा बिल्कुल ना के बराबर था, ठीक है। सभी लोग सुखी और संपन्न, यानी ये सभ्यता मतलब वैदिक सभ्यता में ये ऋग वैदिक काल जो था ये बेहतर था। लेकिन उत्तर वैदिक काल की बात करें तो उत्तर वैदिक काल में लड़ाई झगड़ा भी होता था, होने लगा, महिलाओं को बाहर घर से निकलना वर्जित हो गया, महिलाओं लड़कियों को शिक्षा, इधर शिक्षा का भी बेहतर साधन था, यहाँ शिक्षा बिल्कुल नहीं था। आपस में लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया, धर्म के नाम पर बंटवारा शुरू हो गया, छुआछूत शुरू हो गया, ठीक है। साथ ही साथ छोटे छोटे जात वालों को मंदिरों में प्रवेश करना वर्जित कर दिया गया कि नहीं जाएंगे वो, ठीक है। और ऐसे में युद्ध, यज्ञ और हवन, ठीक है, युद्ध, यज्ञ और हवन ये सब शुरू हो गया। सिंपल सी बात है कि जब लड़ाई झगड़ा होगा, सब कुछ जहां करप्शन होगा वहीं जब आप गलत करेंगे तभी तो अच्छे करने की कल्पना करेंगे कि भाई हमने गलती की है, चलो पूजा पाठ करवा लेते हैं। हम लोग पूजा पाठ क्यों करते हैं, जब बाहर क्यों जाते हैं? क्योंकि हमें लगता है कि हमारे अंदर करप्शन है, हमने कुछ गलती की है, उस गलतियों को सुधारने के लिए हम पूजा पाठ करते हैं। जो इंसान को पहले लग रहा है कि हम अच्छा है, वो गलत क्यों करेगा, वो पूजा पाठ क्यों करेगा? तो सिंपल सी बात है कि युद्ध, यज्ञ, हवन, ठीक है, लड़ाई झगड़ा होने लगा। और सिंपल सी बात है कि जब लड़ाई झगड़ा होगा तो बंटवारा भी होगा। ऐसे कंडीशन में पहले पूरा राष्ट्र एक था वैदिक उत्तर वैदिक काल तक, इसके बाद सिंपल सी बात है कि लड़ाई झगड़ा हुआ तो पूरे भारतवर्ष को सोलह जनपदों में विभाजित कर दिया गया, ठीक है, सोलह जनपदों में विभाजित कर दिया गया, जिसका नाम रखा गया महाजनपद। ये सोलह जनपद आप अपनी किताबों से देख सकते हैं, ऐसे अंग होगा, मगध होगा, वैशाली होगा, ठीक है, और बहुत सारे ऐसे जनपद है, कलिंग, ठीक है, कलिंग होगा, काशी होगा, वत्स होगा, वज्जी होगा। इस तरह से सोलह महाजनपदों का उदय हुआ। यानी सिंपल बात, ये सोलह सोलह जनपद जिसका नाम रखा गया महाजनपद, ठीक है। अब सोलह जनपदों में सबसे ज्यादा मगध महाजनपद, ये मगध चर्चित था, कलिंग, ठीक है, कलिंग, फिर काशी, काशी, ठीक है, उसके बाद और भी ऐसे बहुत सारे जनपद थे। आपने सुना होगा कि अशोक का नाम सुना होगा, ठीक है, सम्राट अशोक, जिसने आ, सभी महाजनपदों पर जीत हासिल कर लिया, सिर्फ एक बच गया था, कलिंग, ठीक है, ठीक है। तो ये सब चीज हम धीरे धीरे इस चीज के बारे में पढ़ेंगे। और सिंपल सी बात है कि जब बंटवारा होगा तो धर्म अधर्म आएगा, और धर्म अधर अधर्म आएगा तो तो क्या, जब धर्म और अधर्म की बात होगी तो यहां पर धर्म का उदय हो गया। और धर्म का उदय इसलिए क्योंकि धर्म अधर्म की बात होने लगी ना, जब लड़ाई झगड़ा होने लगा, बंटवारा होने लगा, आपस में मतलब विवाद होने लगा, सीमा विवाद, ये हमारा है वो आपका है, तो ऐसे कंडीशन में धर्म का उदय हुआ। और कितने धर्मों का उदय हुआ जी? बासठ धर्मों का उदय हुआ। और बासठ धर्मों में सबसे ज्यादा प्रचलित रहा बौद्ध धर्म। यही से देखो जी, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, ठीक है, शैव धर्म, शैव धर्म, वैष्णव, विष्णु की, शैव धर्म में शिव की उपासना होती थी, वैष्णव में वैष्णव की उपासना, ईसाई धर्म, अभी इस्लाम धर्म, ठीक है। तो ये सभी, इन सभी धर्मों, हालांकि उदय तो बासठ धर्मों का हुआ जिसमें से सभी को दबा दिया गया, कुछ बचे, जिसमें बौद्ध धर्म संस्थापक महावीर गौतम बुद्ध पाँच सौ तिरसठ में जन्म हुआ लुम्बिनी नेपाल में। जैन धर्म संस्थापक ऋषभ देव, अंतिम तीर्थकर यानी लास्ट व्यक्ति थे महावीर स्वामी, पाँच सौ चालीस में जन्म हुआ कुंडग्राम वैशाली में। शैव धर्म, वैष्णव धर्म, ईसाई धर्म, ईसा मसीह अपना नाम सुने हुए, इस्लाम धर्म हजरत मोहम्मद साहब के द्वारा, ठीक है, मक्का से मदीना की यात्रा। तो ये सब आपको पढ़ना है एंशिएंट हिस्ट्री प्राचीन भारत में। अभी सिर्फ डाटा बता रहे हैं, पढ़ा कुछ नहीं रहे, एक बेहतर कॉन्सेप्ट हम आपको बताएंगे। लगेगा कि हाँ भाई कुछ पढ़ा रहे हैं हिस्ट्री, लगेगा कि हाँ ये हिस्ट्री, यहाँ से हिस्ट्री पढ़कर एक बहुत बड़े लेवल तक हम हिस्ट्री को पढ़ सकते हैं। यहां तक समझ में आ गया। अब देखिए सोलह महाजनपदों का उदय हुआ और ऐसे करते करते इन सब धर्मों का फिर आपका मौर्य साम्राज्य आ गया, मगध साम्राज्य आ गया, ठीक है, बहुत सारे साम्राज्य का उदय हुआ। चंद्रगुप्त मौर्य का आपने नाम सुना होगा, आपने कौटिल्य चाणक्य का नाम सुना होगा, अशोक का नाम सुनिएगा, बिंबिसार हर्यक वंश, ठीक है, ना शिशुनाग वंश, पाल वंश, ऐसे चलते चलेगा। और ये कहां तक चलेगा, सात सौ ग्यारह ईस्वी में एंशिएंट हिस्ट्री की समाप्ति होती है और सात सौ बारह ईस्वी से मिडाइवल हिस्ट्री की बात करेंगे हम लोग, ठीक है। तो एंशिएंट हिस्ट्री का डेमो क्लियर हो गया आज के इस वीडियो में, बिल्कुल समझ में आया होगा। फिर एक दिन हम लोग मिडाइवल का डेमो और मॉडर्न का डेमो, दूसरा क्लास जो हमारा होगा वो मिडाइवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री को कवर करेगा, क्योंकि एंशिएंट में सिर्फ डेमो क्लियर हुआ, खत्म नहीं हुआ, अभी तो बहुत कुछ पढ़ना है जी। अभी तो सिर्फ नाम ले लिया हमने, मौर्य वंश, हाँ, शिशुनाग वंश, मगध साम्राज्य, मौर्य साम्राज्य, बहुत लंबा, ठीक है। दो एक डेढ़ सौ लेक्चर तो एंशिएंट में होगा, एक एक आध सौ मिडाइवल में और एक आध सौ मॉडर्न में। बहुत लंबी क्लास चलेगी, आपको लगेगा कि हाँ कुछ पढ़ रहे हैं आप हिस्ट्री में, कुछ सीख रहे हैं, नई ऊर्जा का संचार आपके अंदर होगा और बहुत कुछ हिस्ट्री में आप सीखेंगे हमसे, ठीक है, बहुत बेहतरीन कॉन्सेप्ट है। फिलहाल एंशिएंट का डेमो हो गया है, हम रहने देते हैं। और हाँ, उम्मीद है कि बहुत सारे बच्चे इस बैच को ज्वाइन करिए, क्योंकि हम लोग अभी सिर्फ डेमो करवा रहे हैं और डेमो तो आपको यूट्यूब पे भी फ्री में मिलेगा, लेकिन लेकिन अगर आपको बेहतर ढंग से पढ़ना है, ठीक है, अच्छा।
क्लियर है, यहां तक समझ में आ रहा है? ठीक है, तो आप इस बैच को ज्वाइन करिएगा, यहां से DREAM CLASSES OFFICIAL APPLICATION install कर लीजिए, DREAM CLASSES OFFICIAL, ठीक है, इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके वहां पर आप इस नंबर पे संपर्क करिए सर हमें, वहां पर एक हिस्ट्री का बैच आपको दिखेगा 6200733858। आपको इस नंबर पे कॉल व्हाट्सअप करिए और वहां पर बोलिए सर हमें हिस्ट्री की बै-, हिस्ट्री का बैच ज्वाइन करना है। बहुत बेहतरीन ढंग से उस बै-, इस बैच को बनाया गया वहां पे और बहुत सारे बच्चे बैच को ज्वाइन कर रहे हैं। आप भी करिए, जितना भीड़ रहेगा उतना ही हम आपको बेहतर ढंग से समझा पाएंगे। ओके।